नमस्कार मित्रों, आज हम बात करेंगे वॉशिंग मशीन के बारे में, क्योंकि आपके घर में रोजाना की गतिविधि में उपयोग में आने वाला जो उपकरण है वही कई बार आपके जीवन की बहुत बड़ी उथल-पुथल का कारण बन जाता है। और यदि वहीं उस उपकरण को उसकी गतिविधि के हिसाब से घर के सही महावास्तु जोन में आपने प्लेस कर दिया तो वह गतिविधि आपके लिए बहुत ही शानदार तरीके से एक उपाय जैसा काम करेगी, आपको लाभ प्रदान करेगी। जैसे बात करते हैं अपने वॉशिंग मशीन की। यदि वॉशिंग मशीन को आपने अपने घर के उत्तर दिशा में रख दिया तो आप अपने करियर को लेकर बहुत ही ज़्यादा चिंतित रहेंगे। मित्रों, करियर को लेकर सभी चिंतित रहते हैं, लेकिन उसमें से कईयों को समझ में नहीं आता कि उसको करियर को बदलना है या नहीं बदलना है, और यह स्थिति उसकी तब ज़्यादा रहती है जब वॉशिंग मशीन जो है घर के एडजेक्ट उत्तर दिशा में रखी गई हो। यह आपके करियर के विकास को रोक देता है। उत्तर के बाद में यदि बात करें, उत्तर और ईशान कोण के बीच का जो हिस्सा है उसे हम बोलते हैं नॉर्थ ऑफ नॉर्थ ईस्ट। यदि यहाँ पर आपने अपनी वॉशिंग मशीन को रख के छोड़ा हुआ है तो यह आपके स्वास्थ्य को बहुत ज़्यादा दृष्टिकोण से प्रभावित करती है। विशेष तौर से जिस व्यक्ति के घर में नॉर्थ ऑफ नॉर्थ ईस्ट के अंदर वॉशिंग मशीन रखी हुई है, वह व्यक्ति अपने भोजन को लेकर मीन मेख निकालता रहेगा और इसका प्रभाव उसके स्वास्थ्य पर भी पड़ेगा। यदि आपके घर में हमेशा तुच्छ मुद्दों पर व्यर्थ के विश्लेषण होते रहते हैं, चिंताएं बनी रहती है या सिरदर्द बना रहता है या फिर बिना वजह के जो विचार जो हैं वो आते रहते हैं, तो इसका सबसे बड़ा कारण हो सकती है आपके घर के उत्तर पूर्व जोन में रखी गई वॉशिंग मशीन। यानी कि ईशान कोण में यदि आपने वॉशिंग मशीन रख दी तो आपका दिमाग बिना मतलब की बातों से परेशान रहेगा। यदि वॉशिंग मशीन आपने रख दी पूर्व उत्तर पूर्व जोन में तो आप हमेशा किसी न किसी मुद्दे को लेकर व्यस्त रहेंगे, फिर चाहे वह मुद्दा कैसा ही हो, चाहे वो ऐसे प्रसन्नता वाला ही काम क्यों ना कर रहा हो, लेकिन व्यस्तता उसमें बनी रहेगी। इसके बजाय यदि वॉशिंग मशीन आपने रख दी घर की पूर्व दिशा में तो आप हमेशा अपने सामाजिक रिश्ते के बारे में सोचते रहेंगे। इस बात से आपको कोई फर्क नहीं पड़ेगा कि समाज या दूसरे लोग आपके बारे में क्या सोच रहे हैं। वॉशिंग मशीन रखने की आदर्श जगह यदि आप बात करो तो वह है आपके घर का पूर्व दक्षिण पूर्व। इसको आप ये मानो पूर्व दिशा और दक्षिण पूर्व दिशा के बीच की जो जगह है वह होती है पूर्व दक्षिण पूर्व, यानी कि ईस्ट ऑफ साउथ ईस्ट। यह स्थान यदि वॉशिंग मशीन रखने के लिए आपने बनाया हुआ है तो आपका मन जो है वो बेवजह का मंथन है ना, वो नहीं करेगा, बल्कि यह वॉशिंग मशीन आपको एक शांत वातावरण की तरह वातावरण प्रदान करने का काम करता है। इस क्षेत्र में वॉशिंग मशीन के होने से उस घर में रहने वाला व्यक्ति अच्छे निर्णय लेने की क्षमता रखता है। वहीं मित्रों, यदि आप हर समय केवल यही सोचते रहते हैं कि किस तरह से और रुपए कमा सकते हैं, तो गौर करके देखो कहीं आपकी वॉशिंग मशीन है जो साउथ ईस्ट में तो नहीं रखी हुई है, क्योंकि इस दिशा में वॉशिंग मशीन रखने वाला व्यक्ति सो कमाई कैसे करूं इसके बारे में ज्यादा चिंतित रहता है। इसलिए इस क्षेत्र में वॉशिंग मशीन रखने से पहले जरूर सोचना चाहिए, कहीं ऐसा ना हो कि आप सदैव पैसे कमाने को लेकर ही चिंतित रहे। यदि व्यक्ति हमेशा अपने जख्मों को ठीक करने, सामान्य स्वास्थ्य, मजबूती और आत्मविश्वास के बारे में सोच रहा हो तो इसका अर्थ यह है कि उसके घर के दक्षिण दक्षिण पूर्व जोन में वॉशिंग मशीन को उसने रख छोड़ा है। मित्रों, थोड़ा ध्यान देना, यदि आपको नींद न आने की समस्या है या फिर आप हमेशा ही चीजों के विश्लेषण में लगे रहते हो और चिंतित रहते हो तो देखिए कहीं अपने घर में आपने वॉशिंग मशीन दक्षिण दिशा के क्षेत्र में तो नहीं रखी हुई है, क्योंकि यहाँ पे यदि वॉशिंग मशीन है तो इस प्रकार की एक्टिविटी आपका दिमाग हमेशा करता रहेगा, नींद न आने की भी समस्या बन जाएगी। आपके जीवन में प्राप्तियां न होकर सिर्फ और सिर्फ खोना ही हो रहा है, कभी ये खो दिया, कभी वो खो दिया, हानि हो रही है, तो आप सजग हो जाइए। इस बात को लेकर चिंतित रहने के बजाय यह सोचना चाहिए आपको कि कहीं आपके घर में कोई ऐसी वस्तु जो सही जगह पर नहीं रखी है, इस वजह से तो यह दिक्कत नहीं हो रही है। जैसे आप वॉशिंग मशीन को ले लो, यदि आपने अपने घर के साउथ ऑफ साउथ वेस्ट में इसको रख दिया, साउथ ऑफ साउथ वेस्ट बिल्कुल दक्षिण दिशा के साथ और अपने नैऋत्य कोण के बीच की जो जगह है वह है साउथ ऑफ साउथ वेस्ट, यदि वहां पे वॉशिंग मशीन है तो यह आपके अपव्यय का सबसे बड़ा कारण बनती है। अपव्यय यानी कि बिना मतलब के खर्च का कारण बनता है। और यही नहीं, वॉशिंग मशीन भी बार-बार खराब होती रहेगी और आपको इसे ठीक कराने की आवश्यकता भी बार-बार पड़ेगी। यदि घर के अंदर रिश्ते मजबूत नहीं है या ये बार-बार टूटने के कगार पर पहुंचने लगते हैं, तो जब आप इसका कारण नहीं समझ पाते हैं और व्यर्थ में परेशान रहते हैं कि असल में संबंधों को खराब होने की वजह क्या है, तो ध्यान देना इसकी एक वजह यह है कि आपके घर में एस डब्ल्यू में यानी साउथ वेस्ट, जिसे हम नैऋत्य कोण बोलते हैं देसी भाषा में, उसके अंदर यदि वॉशिंग मशीन है तो ये सारी समस्याएं रिश्तों को लेकर आएंगी। संबंधों और जुड़ाव के जोन यानी दक्षिण पश्चिम में वॉशिंग मशीन के रहने से यह पारिवारिक सदस्यों के मन में रिश्तों को लेकर मंथन को बढ़ाता है और इसी से उन सबके बीच में विचारों को लेकर मतभेद बना रहता है और झगड़े भी होते रहते हैं।
इससे आगे वाला क्षेत्र है जो शिक्षा से रिलेटेड बहुत ज़्यादा काम करता है, और यदि आपने यहाँ पर वॉशिंग मशीन रख दी, यानी कि आपने पश्चिम और साउथ वेस्ट के बीच की जगह में वॉशिंग मशीन रखी है, तो इसको आपको तुरंत प्रभाव से हटाना नहीं चाहिए, क्योंकि यह उस घर में रहने वाले लोगों, विशेषकर बच्चों को आवश्यकता से अधिक सतर्क बनाता है। ये लोग किसी भी काम को पूरा करने में आवश्यकता से अधिक समय ले लेते हैं, इस वजह से यहाँ से वॉशिंग मशीन को हटा देना चाहिए। और यदि वॉशिंग मशीन है आपकी पश्चिम दिशा में, तो आप बिना ही मतलब ऐसे हमेशा प्राप्तियों के लिए बेचैन रहेंगे और वो आपकी प्राप्तियां जो है आपको पूरी नहीं हो पाएंगी। इसके बाद में जो आगे का जोन है जिसे हम बोलते हैं वेस्ट ऑफ नॉर्थ वेस्ट। वैसे तो जो रिसर्च की है हमारे गुरु सखा परम श्रद्धेय डॉक्टर खुशदीप जी ने, उनकी रिसर्च कहती है कि इस दिशा में कोई भी चीज आप रखो तो उससे पहले दस बार जरूर सोचना। यह दिशा है वायव्य कोण के पास वाली, पश्चिमी वायव्य कोण जिसे हम बोलते हैं। यहाँ पे कुछ भी रखो उससे पहले सोचना, क्योंकि यह डिप्रेशन का जोन है। लेकिन इस जोन में वॉशिंग मशीन को रखना लाभकारी रहता है और यह वॉशिंग मशीन न केवल आपके कपड़ों को साफ करेगा, बल्कि भावनात्मक बंधनों को दूर करके हर तरह की मानसिक जकड़न को भी यह साफ कर देगा। यह पहले के सभी बुरे अनुभवों को भी धो डालेगा और आपको नए जीवन की शुरुआत करने में भी मदद करेगा। इस वादे के साथ कि आने वाले जीवन में तनाव और चिंता का स्थान बिल्कुल भी नहीं होगा। इसलिए आपको वॉशिंग मशीन यहाँ पे अवश्य रखनी चाहिए। यदि आपने वॉशिंग मशीन रखी हुई है एन डब्ल्यू के अंदर, तो मददगार लोगों और बैंकों के साथ सही और सकारात्मक व्यवहार बना रहता है। ऐसा इस दिशा में रखी वॉशिंग मशीन अपने प्रभाव के रूप में हमें रिजल्ट देती है। यदि हर वक्त व्यक्ति के मन में लस्ट जागृत रहती है, शारीरिक संबंधों के बारे में यदि व्यक्ति हमेशा सोचता रहता है और उसका मन किसी अन्य क्षेत्र में न लग रहा हो, तो उसे ध्यान देना चाहिए कि कहीं उसके घर के उत्तर उत्तर पश्चिम, जिसे हम बोलते हैं एन एन डब्ल्यू, यानी नॉर्थ वेस्ट का जो जोन है उससे उत्तर की तरफ वाला हिस्सा, उस जोन में ये कहीं वॉशिंग मशीन तो नहीं रखा है, क्योंकि दरअसल इस दिशा में रखी वॉशिंग मशीन पति और पत्नी के बीच के रिश्ते को खराब कर देती है। इसलिए जरूरी यह है कि आप आगे बढ़ें और इस वीकेंड में अपने घर की ओर ध्यान दें कि कहीं आपके घर में वॉशिंग मशीन निषिद्ध जगह पर तो नहीं रखी गई है। सही स्थान पर वॉशिंग मशीन को रखने से यह आपके जीवन में सकारात्मक बदलाव लेकर आएगा और आप यह महसूस कर पाएंगे कि आप पहले से कहीं अधिक सकारात्मक सोचने लगे हैं। आप महावास्तु की अनुभव प्रदायक इन जो आपको मैंने टिप्स दिए इनको अपनाएं और अपने जीवन में खूब सुखी बने। जय श्री विश्वकर्मा।